ओ हेलो, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। <laughs> आपसे नहीं बोल रहा, इस तरह के सेंटेंस अक्सर हमें बोलने पड़ जाते हैं, जैसे कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा। इस तरह के सेंटेंसेस को english में बोलना बहुत आसान है, जो कि आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप बोलेंगे I haven't और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद एनीथिंग लाइक this. चलिए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं और समझते हैं इसको और अच्छी तरह से। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, I haven't done anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, I haven't said anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, I haven't spoken anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा, I haven't thought anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं बताया, I haven't told anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं खाया, I haven't eaten anything like this. आप ऐसे भी बोल सकते हैं, I haven't had anything like this. मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा, I haven't seen anything like this. इसके अलावा अगर आप किसी और की बात कर रहे हैं, जैसे कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया, उसने ऐसा कुछ नहीं कहा, इस केस में आप आई की जगह पर उस सब्जेक्ट को बोलेंगे जिसकी आप बात कर रहे हैं और उसके बाद आप बोलेंगे हैजंट या फिर हैवेंट। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैजंट का यूज होगा और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो हैवेंट का यूज होगा। जैसे कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया, he hasn't done anything like this, या फिर she hasn't done anything like this अगर वो एक फीमेल है। हमने ऐसा कुछ नहीं कहा, we haven't said anything like this. तुमने ऐसा कुछ नहीं पढ़ाया, you haven't taught anything like this. अब काफी लोग सोच रहे होंगे कि इसमें हमने पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज क्यों नहीं किया, मतलब did not का यूज क्यों नहीं किया। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि अगर आप बात कर रहे हैं पास्ट की, तब आप did not का यूज करेंगे। यहां पर बात प्रेजेंट की हो रही है, मतलब फिलहाल की हो रही है, इसीलिए हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज किया है। अगर आप पास्ट की बात कर रहे हैं तो आप सेम सेंटेंस को did not से बना सकते हैं, मतलब उसका आप कोई लेना देना नहीं है, हम पास्ट की बात कर रहे हैं। जैसे कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, I did not said anything like this. ध्यान रखना है कि यहां पर हम बीते हुए टाइम की बात कर रहे हैं, अभी की बात नहीं कर रहे हैं। अगर हम अभी की बात करेंगे तो हम सेम सेंटेंस को प्रेजेंट परफेक्ट टेंस से बनाएंगे। सो गाइज हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी के लिए। मैंने ऐसा कुछ नहीं पूछा, आपको इस सेंटेंस english में ट्रांसलेट करना है और हमेशा की तरह कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग सही ट्रांसलेट करते हैं। Best of luck guys. So guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको स्ट्रक्चर का यूज अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.